दोस्तों, क्या कभी आपने ये चीज़ फील की है कि पेपर में क्वेश्चंस आते थे, डुएबल था पेपर एंड आप कट ऑफ निकाल भी लेते इजीली, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां आपने कर दी जिन्हें हम कहेंगे Silly Mistakes, जिसकी वजह से आप कट ऑफ से पीछे रह गए। Silly Mistakes बेसिकली वो गलतियां नहीं हैं जो आपको नहीं आता और किसी को भी नहीं आता। हम टफ क्वेश्चंस की बात नहीं कर रहे। हाँ, अगर आप टफ क्वेश्चंस को ओवर अटेम्प्ट करके ज़बरदस्ती उसको मार्क करते हो, उसकी वजह से नेगेटिव हो जाए, तो वो एक सिली मिस्टेक है। लेकिन जिस मेन सिली मिस्टेक की हम बात कर रहे हैं दैट इज़ ईजी क्वेश्चन, जो आता हुआ क्वेश्चन था बेसिकली, जिसमें आपको प्लस टू मार्क्स आने चाहिए थे और आप minus point six seven score करते हो। ऐसे अगर तीन क्वेश्चन हो जाए तो three into minus two point six seven total eight marks होते हैं। ऐसे अगर चार क्वेश्चन हो जाए तो लगभग दस मार्क्स होते हैं। ऐसे अगर सिक्स क्वेश्चन हो जाए तो सिक्सटीन मार्क्स होते हैं। ऐसे अगर नाइन टू टेन क्वेश्चन हो जाए तो ये नंबर twenty four twenty five plus पहुंचता है। बहुत स्टूडेंट से मैं बात करता हूँ and minimum six five plus silly mistakes एक यूजुअल पैटर्न है। दस भी है, पंद्रह भी है, ये वो चीज़ें हैं लोगों को आती हैं। Silly Mistakes बेसिकली अगर आपको आइडेंटिफाई करनी हो तो जब आप एग्ज़ाम हॉल से बाहर आओ, ये आपका हाथ है और आप आके अपना माथा पकड़ लो कि शिट ये क्या हो गया, ये आप हो, ठीक है, तो उसे हम कह रहे हैं Silly Mistakes। लास्ट कुछ लेक्चर में मैंने दो लेक्चर्स में इस चीज़ की बात की थी। अगर आप देखो ये why do we fail prelims ये वाला, एंड उसी के कनेक्ट करते हुए ये वाला वीडियो बनाया था कि एक्यूरेसी आपको कैसे बढ़ानी है, तो वो Silly Mistakes को कंट्रोल करने की वहाँ मैंने बात की थी। Silly Mistakes बेसिकली कुछ कैटेगरीज में हम बात कर सकते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने थोड़ा सा ओवरव्यू लिया था, यहाँ पे डिटेल में उन कैटेगरीज की बात करते हैं। पहली रीडिंग एरर, यानी कि आपने क्वेश्चन को पढ़ने में गलती कर दी। दूसरी रिकॉल एरर, यानी कि आपको याद नहीं आया। तीसरा ओवर अटेम्प्ट, कि आपको नहीं करना था, किसी वजह से आपने ओवर अटेम्प्ट कर दिया। चौथा क्वेश्चन या बबल्स बेसिकली मार्क करते हुए आप गड़बड़ कर रहे हो। पांचवा एलिमिनेशन टेक्निक्स आपके लिए वर्क नहीं कर रही हैं। छठा अप्रोच एरर, यानी कि सेल्फ मैनेजमेंट इश्यूज। ये six main categories of self silly mistakes है, और भी हो सकती हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ यही है। अब Silly Mistakes को रिड्यूस करना है हमें। सबसे पहले हम एक रजिस्टर लेंगे, रजिस्टर लेंगे, इन सब कैटेगरीज के बारे में लिखेंगे कि मैं ये क्वेश्चन इस वजह से गलत कर रहा हूँ। जब क्वेश्चन सॉल्व ना हो, क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे, तो उस टाइम पे आपको खुद से एक क्वेश्चन पूछना है, डायलेक्टिकल या फिर सोक्रेटिक वे ऑफ एनालिसिस कहते हैं। तो आप खुद से क्वेश्चन पूछोगे कि आखिर क्यों सॉल्व नहीं हो रहे, नहीं आता अलग बात है, नहीं सॉल्व हो रहे उसके दो रीज़न हो सकते हैं, तो टफ क्वेश्चन है या इजी क्वेश्चन है। अब टफ क्वेश्चन है उसको तो आपको अटेम्प्ट करना नहीं है। अब इजी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, इसके दो रीज़न हो सकते हैं कि याद नहीं आया, ठीक है, या फिर पढ़ा ही नहीं। ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ी नहीं, राइट, कि लक्ष्मीकांत के मान लो डीलिमिटेशन कमीशन वाले चैप्टर से आ गया, लेकिन हमने कहा यहाँ से कौन ही क्वेश्चन पूछेगा, पढ़ा ही नहीं।
इस तरह के कुछ इश्यूज़ हो सकते हैं, राइट। तो हम जब ये आइडेंटिफाई करते हैं कि क्या प्रॉब्लम्स हैं एंड इजी क्वेश्चंस पे, टफ क्वेश्चन की बात हम यहाँ करेंगे ओवर अटेम्प्ट में, बाकी जो कैटेगरीज हैं वन टू ये वाली, ये सारे इजी क्वेश्चन के लिए, ये आपके सेल्फ मैनेजमेंट की चार कैटेगरीज आपके इजी क्वेश्चन में आती हैं। अब अगर मैं कहूँ रीडिंग एरर, इसका मतलब क्या है, आपने क्वेश्चन को गलत रीड कर लिया या मिस रीड कर लिया। जैसे ये कहाँ कहाँ हो सकता है, अगर मैं आपको कहूँ कि एक क्वेश्चन में ये लाइन है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, यहाँ वन टू थ्री फोर दिया है एंड यहाँ लाइन लिखिए which of the above statement is incorrect, और आपने ये मार्क ही नहीं किया, पढ़ा नहीं, ध्यान नहीं दिया। इसके नीचे ए बी सी डी है, तो आपका हो सकता है कि ए और डी आंसर आपने मार्क किया लेकिन इनकरेक्ट की वजह से बी और सी सही होना था। तो ऐसी इश्यूज़ को आप क्या कहोगे कि आपने करेक्ट इनकरेक्ट नहीं पढ़ा, प्लस टू के बदले प्लस टू के बदले माइनस पॉइंट सिक्स सेवन ले गए। तो ऐसे क्वेश्चन सबसे पहले एक आप आदत डालो कि जैसे ही क्वेश्चन मिले सबसे पहले ये देखो कि यहाँ इनकरेक्ट करेक्ट तो नहीं लिखा है, सबसे पहले मार्क कर लो इसको। इसी तरह से ये लाइन लिखी है, यहाँ इस तरह से गोला बना दो पेन से। ऊपर भी कई बार ऐसा हो सकता है which of the following is incorrect, यहाँ कहेगा कि consider tell me the correct statement, इस तरह से कुछ कहेगा। दूसरा रीडिंग एरर में हो सकता है कि क्वेश्चन ईजी था, बहुत लंबा क्वेश्चन था, ठीक है, इजी क्वेश्चन है ये। बेसिकली जैसे polity में पूछता है, एक क्वेश्चन लिखा consider the following statement regarding money bill, यहाँ पे यहाँ से लेकर एक लाइन में लिखा है, दो लाइन लिखी है, तीन लाइन, चार लाइन, इतने में लिखा है। ये स्टेटमेंट नंबर वन है, स्टेटमेंट नंबर टू भी इतना ही बड़ा है, स्टेटमेंट नंबर थ्री भी इतना ही बड़ा है, ऑलमोस्ट आधे पेज पर ये आपको दिखेगा। अब जब ऐसे क्वेश्चंस हम अटेम्प्ट करते हैं तो मोस्टली इश्यूज़ क्या आते हैं, इनमें इश्यूज़ ये आते हैं कि पूरी लंबी लाइन पढ़ते हुए हम कई बार बीच के वर्ड्स, या हो सकता है यहाँ लिखा हो any, not applicable in any of the state, या कोई एक्सट्रीम वर्ड लिखा है या कोई ऐसी चीज़ लिखी है, हमने उस चीज़ पर ध्यान ही नहीं दिया। इजी बट लेंदी, तो मेंटली हम एक तरह से चूक कर गए। तो उसके लिए आपको रीडिंग स्पीड थोड़ी बढ़ानी होगी, पी वाई क्यूज़ आपको एक्सेसिवली सॉल्व करनी चाहिए, एंड जो अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट में हो तो टेस्ट सीरीज़ अगर आप करो तो टेस्ट सीरीज़ में भी ये चीज़ रिजॉल्व की जा सकती है, ठीक है। इसके बाद एक इशू ये आता है रीडिंग एरर में कि पेपर लेंदी था, बहुत बड़ा पेपर है, वन से लेके हंड्रेड तक आपको करना है। एडवाइस ये दी जाती है कि राउंड वन टू थ्री में आप करो। राउंड वन में आप फटाफट दस से पंद्रह मिनट से लेके थर्टी मिनट में मैक्सिमम राउंड वन आपका हो जाना चाहिए, जिसमें आप सिर्फ वही क्वेश्चन करोगे जो आपको आते हैं। राउंड टू लगभग एक घंटे का होना चाहिए, जिसमें आप दिमाग लगाओगे। राउंड थ्री अब बची हुई चीज़ों में आप बाकी जो भी तिकड़म भिड़ानी है। लेकिन कई बार हम राउंड थ्री तक पहुँच ही नहीं पाते, या फिर हमारा ऐसा होता है कि नाइन्टी क्वेश्चन तक ही पहुँच पाए, लास्ट के दस छूट गए सीधे। तो ये भी रीडिंग एरर है कि हम क्वेश्चन रीड ही नहीं कर पाए, राइट। तो टाइम मैनेजमेंट के इश्यूज़ हैं, आपको उसके लिए भी घर पर खूब प्रैक्टिस करनी चाहिए। और इसका एक सॉल्यूशन क्या है कि जो भी लेंदी क्वेश्चन है, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है इन टर्म्स ऑफ टाइम, वो तो आपको फ़िलहाल छोड़ के चलने चाहिए राउंड वन और टू में। एटलीस्ट सपोज कि 98, 99, 100 ये क्वेश्चन नंबर वन अगर ईजी है तो आप उन तक पहुंच तो पाओ, राइट।
तो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट इशू और क्या हो सकता है कि लाइन बहुत सारी लिखी है, आपने एक लाइन मिस कर दी। कई बार ऐसा होता है हम यहाँ पढ़ते हैं यहाँ पढ़ते हैं, बुक में भी ऐसा होता है ना कि सीधे नेक्स्ट लाइन पे पहुँच जाते हैं, तो वहाँ इशू हो गए। तो अगेन ये वही चीज़ है कि लाइन मिसरीड कर दी, तो थोड़ा ध्यान से ही पढ़ना है, ठीक है। और एक और रीडिंग एरर ये है कि जैसे polity के क्वेश्चन में सपोज इस तरह का क्वेश्चन आया, which which is which of the following is most appropriate definition of democracy. आपको लगा ए सही है, आपने मार्क कर दिया, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन पूछा मोस्ट अप्रोप्रिएट, हो सकता है बी भी ठीक हो, हो सकता है सी भी ठीक हो, हो सकता है डी भी ठीक हो। इनको अगर आपको समझना है ना तो ये मैंने कुछ polity के how to solve polity lectures, आप यहाँ देखो polity के कुछ लेक्चर्स मैंने दिए हुए हैं, how to solve polity lectures, ठीक है। इसी प्लेलिस्ट में और देखना, सर्च करना, polity के कुछ और लेक्चर्स मिलेंगे रिसेंट, जो बिल्कुल अभी रिसेंटली रिकॉर्ड किए, उनमें आप देखना इस तरह की बातें की है। बेसिकली UPSC क्या कहता है कि आपको अगर एक से ज़्यादा ऑप्शन सही लगे तो आप जो बेस्ट सूटेड मेथड है, बेस्ट सूटेड ऑप्शन है, उसको आप मार्क करोगे, ठीक है। जैसे आप polity के क्वेश्चंस में देखना, जो वीडियो मैंने आपको बताया एक बार देख लेना, आपको समझ आएगा मैं क्या बात कर रहा हूँ, राइट। तो आपको ऑप्शन बी सी डी ज़रूर पढ़ने, हो सकता है कि ए सही हो लेकिन डी सबसे ज़्यादा सही हो। polity में ये मोस्ट कॉमन रीडिंग एरर है। तो रीडिंग एरर को अगर हम कैटेगराइज करें तो हमने क्या क्या कहा, एक तो हमारी करेक्ट इनकरेक्ट है, दूसरी हमारी इजी बट लेंदी, तीसरा क्या है हंड्रेड नंबर क्वेश्चन रीड ही नहीं कर पाए, पढ़ाई नहीं, चौथा क्या है लाइन मिस कर दी, और पांचवा क्या है ऑप्शंस पढ़े नहीं, आपको लगा कि ए इज़ बढ़िया और बहुत बढ़ गए, आगे बढ़ गए और छोड़ दिया। ये कुछ रीडिंग एरर्स की कैटेगरीज है। तो सॉल्यूशन मैंने आपको साथ साथ बता दिए। आपको एक रजिस्टर रखना है, कुछ पेजेस उसमें 20 से 25 पेजेस रखो अपने लिए, और रीडिंग एरर में कुछ ये कैटेगरीज रखो। कोई और कैटेगरी विद टाइम आपको समझ में आए रीडिंग एरर में ये भी होती है मेरे साथ, उसके लिए भी आप हेडिंग बना लो कि ये ये चीज़ मैं इस सब्जेक्ट में ज़्यादा मिस करता हूँ, राइट। जैसे मैंने कहा कि ऑप्शन बी सी डी नहीं पढ़े, मेरे साथ ये polity में होने वाला एक कॉमन इशू है। दूसरा रिकॉल एरर, कोई क्वेश्चन है इजी है, अब आपको याद नहीं आया। एक तो यह है याद नहीं आया तो आप सबसे पहले क्वेश्चन खुद से करो ना कि याद क्यों नहीं आया, तो आपको most of the times answer ये मिलेगा रिवाइज नहीं किया था, या फिर बुक ला के रखी थी घर में पढ़ा नहीं ढंग से, ठीक है। तो रिकॉल एरर में सबसे पहले अगर याद नहीं आया तो उसका तो आप एक ही सॉल्यूशन है कि रिवाइज करो। रिवीजन आपको सबसे ज़्यादा से ज़्यादा करते रहने चाहिए। फर्स्ट रिवीजन में मान लो आपको चीज़ें इतनी आती है, फर्स्ट रीडिंग में इतना आता होता है, सपोज ये हंड्रेड परसेंट है, ये ज़ीरो परसेंट है, ये टाइम है, ठीक है। फर्स्ट रिवीजन में अगर आपको मान लो बीस परसेंट चीज़ें आती हैं, सेकंड रिवीजन में आपको थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक चीज़ें आ सकती है, थर्ड फोर्थ सिक्स्थ रिवीजन में हो सकता है आपको सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा चीज़ें आए।
मुझे छः रिवीजन एनफ नहीं है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, मुझे सात से आठ से दस रिवीजन हो सकता लग जाए, ये मैं अपनी बात बता रहा हूँ। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपको कई बार चीज़ें पढ़नी पड़ती तो you are absolutely normal, right. तो आपको रिवीजन पे ध्यान देना है। अब जब रिवीजन पे आपका फोकस होगा तो उसमें क्या है कि जो बुक कलेक्टर आप बन जाते हो, डीसी के बदले बीसी आप बन जाते हो, उससे फोकस हटाना है। आपको रीडिंग करनी है सेम मटेरियल की बार बार। हो सकता है रिकॉल एरर में मैंने ये थोड़ी कहा कि आपने पढ़ा नहीं था उसके लिए आप दोष दो, ठीक है। लक्ष्मीकांत, सपोज लक्ष्मीकांत के बदले एनसीईआरटी polity से कोई क्वेश्चन आ गया, डेमोक्रेसी की डेफिनेशन आपको नहीं आती, छोड़ दो ना उस क्वेश्चन को, बहुत लोगों को नहीं आती, ये मान के चलो ज़रूरी नहीं आसान क्वेश्चन आ गया तो वो गलत करके आप हमेशा बाहर हो जाओगे, ठीक है। दूसरा, रिकॉल एरर में याद तो आया बट कॉन्फिडेंस नहीं आया, मतलब सेम क्वेश्चन में हो सकता है ये, ये लास्ट लेक्चर में मैंने बात की थी, कॉन्फिडेंस नहीं आया मतलब याद आ गया, आपको लग रहा है अब बहमनी विजयनगर, बहमनी विजयनगर, आप वहाँ पे कंफ्यूज हो गए और आपने ए का बी मार्क कर दिया, सेम क्वेश्चन में आपने ये इशू कर दिया, कॉन्फि-, याद आया कॉन्फिडेंस नहीं आया, उसके बाद आप कहोगे कि डिसीजन आपने चेंज कर दिया लास्ट मोमेंट पे। यहाँ आपने डिसाइड किया था कि मैं विजयनगर अगर ऑप्शन ए में है तो वो मार्क करूँगा, लेकिन आपने बहमनी पे मार्क कर दिया, तो वो भी आपकी रिकॉल एरर है। तो मोस्टली ये इश्यूज़ इस वजह से होते हैं कि आपने बुक दो से तीन बार ही पढ़ी है, चीज़ों को फॉर ग्रांटेड ले लिया, आप टाइम अपना वेस्ट कर रहे हो करंट अफेयर्स जैसी चीज़ों में, राइट। करंट अफेयर्स अगर आपको कवर करने हैं, मैं आपको एक सोर्स बता देता हूँ, synopsis IAS वेबसाइट पे जाना, फ्री रिसोर्सेज में डाउनलोड्स में पी टी थ्री सिक्सटी पिछले साल का है, अभी पाँच छः महीने के सब्जेक्ट बाई सब्जेक्ट अपडेट्स यहाँ आपको देखने को मिलेंगे, ये पढ़ जाना। इससे बेटर करंट अफेयर्स आपको मिलेंगे नहीं। अगर आप जेन्युइनली ये चीज़ फॉलो करना चाहते हो, पढ़ो एक बार I R का, इससे बेटर मटेरियल आपको मिल जाए, कहीं मिल जाए, आप कमेंट सेक्शन में बताओ कि ये इससे बेटर मटेरियल है। Any coaching in terms of topic coverage, ये मैं क्यों कह रहा हूँ, उसका रीज़न है। रीज़न uh, ये है कि हम मोस्टली दो कोचिंग इंस्टीट्यूट को फॉलो करते हैं, क्रेडिट अगर देना हो तो Vision IAS and insights हो गया, ठीक है। इन दो कोचिंग इंस्टीट्यूट के पिछले पाँच साल के टॉपिक्स ले लिए। विजन में मान लो ये कोई टॉपिक्स हैं, इनसाइट में मान लो ये कोई टॉपिक्स हैं, इसमें से मान लो इतने टॉपिक मैच करते हैं, इसमें ये एक्स्ट्रा है, इसमें ये एक्स्ट्रा है, तो वो हमने ऐड कर दिया। प्लस आईआर का जो कैटेगराइजेशन है वो कुछ इस तरह से किया हुआ है, मेन जो थीम्स हैं मैं आपको बता देता हूँ, उन थीम्स में आपको भी करना है। जो कैटेगराइजेशन है, फॉर एग्जांपल आईआर में जाएं तो आईआर में जो कैटेगरीज है ना, ऐसा नहीं कि हम कुछ जो न्यूज़ में सिर्फ वो कर ले। एक चैप्टर आपको मिलेगा इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, दूसरा है ऑर्गेनाइजेशन बॉडीज़, तीसरा है treaty agreement, India neighbourhood, transport corridor connectivity, West Asia, important places in news. अब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में भी दो से तीन चैप्टर आपको मिलेंगे। पहला मिलेगा जो UN related, sorry global financial bodies हैं, दूसरी आपको मिलेंगी रीजनल। ऑर्गेनाइजेशन में आपको यूएन बॉडीज़ मिलेंगी, रीजनल बॉडीज़ मिलेंगी और अदर्स इस टाइप की मिलेंगी, राइट। तो इस तरह से अगर आप कवर करते हो तो एटलीस्ट आपका ये पीटी करंट अफेयर्स कवर हो जाएगा। उससे क्या होगा कि जो आपकी रिकॉल एरर हो रही है, आपका करंट अफेयर्स के चक्कर में स्टैटिक कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, वो नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ पे आते हैं ओवर अटेम्प्ट। तो ओवर अटेम्प्ट में सबसे पहली चीज़ तो यही है, टफ क्वेश्चन नहीं करने। अब प्रॉब्लम क्या आती है, ओवर अटेम्प्ट हम कहाँ कर जाते हैं, जैसे सेकंड अटेम्प्ट में ना मैंने 96 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए थे, नहीं आते थे 96 भाई, एटीज़ में कुछ था, अटेम्प्ट हम 96 करके आ रहे हैं। अब रीज़न क्या है, पहला हम ये सोचते हैं बाकी लोग तो 90 प्लस कर रहे होंगे, मैं ही नहीं कर रहा हूँ, तो हमने प्रेशर बिल्ड कर लिया अपने ऊपर, प्रेशर की वजह से हम कर रहे हैं। ठीक है, बाकी लोग 90 प्लस कर रहे हैं, टॉपर्स ने तो बोला था 80 प्लस करना है टॉप, Toppers Talk में। आज के टाइम में आप देखो जो पेपर है, कई बार 50-55 क्वेश्चन लोग करके अटेम्प्ट करके कट ऑफ निकाल ले रहे हैं। दूसरा क्या है इसमें, एक हमारा प्रेशर कि करना ही है 90%, दूसरा हमारा ईगो आ जाता है। ईगो कैसे, कि हमने टॉपिक या चैप्टर पढ़ा तो था बट एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं आया उस लाइन से जो हमने पढ़ा था। ये जैसे बुद्धिज़्म जैनिज़्म में कई बार होता है, बहुत टाइम दिया चैप्टर में, बहुत टाइम दिया, लेकिन वो टॉपिक नहीं आया, तो ईगो, ये चैप्टर का क्वेश्चन कैसे नहीं होगा, तो आपको थोड़ा इस पर कंट्रोल करना है। ठीक है, हो सकता है प्रॉब्लम ये नहीं है कि क्वेश्चन डिफिकल्ट है। Consider the following statements regarding Mahayana और हीनयान बुद्धिज़्म, तो टॉपिक तो पढ़ा हुआ ही है, ऑप्शंस उसको डिफिकल्ट बनाते हैं, हो सकता है सबको आपने पढ़ा हो, लेकिन यहाँ ए बी सी डी में ऑप्शन सेटिंग ऐसी हो जैसे पेयर्स में डाल दिया या एलिमिनेट नहीं हो रहे हैं, तो क्वेश्चन डिफिकल्ट है। ये चीज़ आप माइंड में रखो, क्वेश्चन से ज़्यादा ऑप्शंस उसका डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते हैं। ठीक है, फिर इसके अलावा ओवर अटेम्प्ट हम कब करते हैं कि फैक्चुअल अगर क्वेश्चन आ जाए, तो फैक्चुअल क्वेश्चन में हमारी हैबिट होती है मोस्टली कि जब भी आपको एंड में लगता है ना यार क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो रहे, तो हम ओवर अटेम्प्ट फैक्चुअल में कर जाते हैं। वो आपको छोड़ देना है वो चीज़ फैक्चुअल में, क्योंकि दो ही चीज़ हो सकती है, या तो एलिमिनेट होगा या नहीं होगा, या आता होगा या नहीं आता होगा। आप ज़ीरो या हंड्रेड परसेंट के जोन में खेलते हो, आप ट्वेंटी ट्वेंटी या फिफ्टी फिफ्टी सेवेंटी सेवेंटी इस जोन में कभी नहीं खेलते हो कि इसके सही होने के ट्वेंटी परसेंट चांस हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस हैं, या फिफ्टी परसेंट चांस हैं, या seventy seventy five percent chance हैं। No, not at all. चौथा क्या होगा कि चीज़ें हेजी रह गई, ठीक है, कम रिवाइज़ किया था फिर भी आ गया। यहाँ क्या आपने बहुत पढ़ा था, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं आया तो आपने ईगो पे ले लिया। यहाँ क्या आपने पढ़ा था, कम रिवाइज़ किया था, आपको पता है कि वहाँ लिखा था, फिर भी याद नहीं आया, अब याद नहीं आया तो आपने तब भी अटेम्प्ट कर दिया। तो बेसिकली ये रिकॉल एरर है, लेकिन उसको ओवर अटेम्प्ट में भी आप इसलिए डालोगे, ऐसे क्वेश्चन छोड़ देना, ऐसा होगा आपके साथ, ये बहुत नॉर्मल है, दैट इज़ एब्सोल्युटली फाइन कि आपको कुछ चीज़ें ऐसी याद नहीं आई जो कम रिवीजन की वजह से प्रॉब्लम हो जाएगी। अगला क्या है, नेक्स्ट, अगर आप इसी में ओवर अटेम्प्ट में कहो कि इजी टॉपिक है, पढ़ा नहीं, वही जैसे मैंने अभी बात की थी कि डेमोक्रेसी की डेफिनेशन से क्वेश्चन पूछ लिया, लिबर्टी से पूछ लिया, ठीक है, अब आ गया इजी टॉपिक आ गया और आपने पढ़ा नहीं, इट डजेंट मीन कि डुएबल है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, ओवर अटेम्प्ट नहीं करना है किसी भी रीज़न की वजह से। अगली जो इश्यूज़ है, मार्किंग द क्वेश्चन बबल्स।
बबल्स पे आने से पहले हम एक बार बात ये करते हैं, एलिमिनेशन टेक्निक्स नॉट वर्किंग। कई बार हमने एलिमिनेशन टेक्निक्स बहुत सारी पढ़ी हुई हैं, आपको सीखनी है एलिमिनेशन टेक्निक तो आप या तो इस कोर्स से सीख सकते हो, फ्री में भी एम एस जी पी कोर्स में 76 वीडियोज़ हैं, जिन्होंने एलिमिनेशन टेक्निक मेरे हिसाब से यूट्यूब पे इनिशियली स्टार्ट की थी, शुभम सिंह, उनके वीडियोस भी हैं इस प्लेलिस्ट में, और बहुत सारे video subject by subject elimination techniques के वीडियोस डाले हुए, वो 2 साल 3 साल पुराने हैं तो भी आप देख जाओ। बट मान लो आपने कहा मेरे लिए ये 20 या 40 तरह की एलिमिनेशन टेक्निक्स हैं, but those are always not working. तो मेन प्रॉब्लम क्या होती है, उन पर कॉन्फिडेंस नहीं आया। आप एक स्ट्रेटजी बनाते हो मान लो एलिमिनेशन टेक्निक में, आपने कहा कि ऑल ऑफ द एबव आएगा, ठीक है, और साइंस टेक में आएगा तो मैं 100% सभी को टिक करूँगा, लेकिन आप एग्ज़ाम हॉल में अपनी ही स्ट्रेटजी से भटक जाते हो। आपने कहा नहीं नहीं, अ, 10 क्वेश्चन सपोज ऐसे हैं ऑल ऑफ द एबव आप, अ, ऑप्शन डी मारने वाले थे। हाँ, ये ध्यान रख लेना कि डी के बदले सी में तो ऑल ऑफ द एबव नहीं है। मैं एक बार ऐसी एक क्वेश्चन में गलती कर चुका हूँ, बहुत लोग करते हैं, और UPSC ऐसा करता है कि डी के बदले सी या बी में ए बी सी डी सारे ऑप्शन दे देता है सारे कि ये सारे सही है। तो हमने क्या किया कि हमने सपोज ये सोचा था कि all of the above A O T A 10 question में मैं डी ऑप्शन मारने वाला था, लेकिन एग्जाम में मैंने कुछ ओवर थिंक किया कि ये वाला केमिकल तो इसमें नहीं होता, ये इसमें नहीं होता, डी के बदले सी, सी के बदले बी कुछ मार दिया। हम अपनी अप्रोच से भटक गए। हो सकता है इस 10 में से आपके 6 ही सही होते हैं, लेकिन जब आप ये चीज़ करोगे ना तो आप 4 3 2 1 पे रह जाओगे। ये वही चीज़ है जो मैंने इस लेक्चर में डिस्कस की है, एक्यूरेसी आपको कैसे इंक्रीज़ करनी है। आप जो भी टेक्निक्स अपने लिए बनाते हो उन टेक्निक्स पे आपको पूरा भरोसा रखना है। कभी उसमें कुछ गलत होंगी, कभी उसमें कुछ सही होंगी, लेकिन ओवरऑल आपको नेट पॉजिटिव जोन में डाल के ज़रूर दे जाएंगी, ये आपको ध्यान रखना है। 100% एलिमिनेशन टेक्निक्स कभी वर्क नहीं करेंगी। अब प्रैक्टिस इसकी आपको बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। एलिमिनेशन टेक्निक पे यूट्यूब पे बिल्कुल थोक के भाव, किलो के भाव, 2.5 रुपये किलो, 2 रुपये किलो वीडियोस अवेलेबल है, मतलब इतना कंटेंट अवेलेबल है, इतना तो डेटा भी सस्ता नहीं है, उससे ज़्यादा सस्ती एलिमिनेशन टेक्निक्स है आज के डेट में, राइट। कि UPSC कैसे निकालें बहुत आसान है, टू जी बी डेटा खरीदना डिफिकल्ट है, एलिमिनेशन टेक्निक से UPSC निकालना बहुत आसान है। लेकिन आप ये सीखोगे कैसे? टेस्ट सीरीज़ चाहे किसी भी कोचिंग की हो, उसमें मैं अपनी भी बात कर रहा हूँ, चाहे किसी भी कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ हो, आपको रियलिस्टिक एलिमिनेशन टेक्निक्स पे काम करना नहीं सिखा सकती। लेकिन पी वाई क्यूज़ पे अगर आप काम करते हो, एम एस जी पी, इससे आप सीख सकते हो। अगर आपको पेड कोर्स में जाना है तो you can go to this course M S G P, आपकी चॉइस है। तो जिस भी तरह से करो, आप जब तक पी वाई क्यू पे प्रैक्टिस नहीं करते तब तक आपको एलिमिनेशन टेक्निक्स समझ नहीं आएंगी, आपको समझ नहीं आएगा एग्जामिनर कहाँ अपना ट्रैप फंसा के बैठा है। अब सेल्फ मैनेजमेंट एरर से पहले बबल्स की बात करते हैं, इस पर मैं बहुत बार बात कर चुका हूँ।
जब मैंने आईआईटी जेई का एग्ज़ाम दिया था ना, तो मैथ्स बहुत बढ़िया मार्क्स से क्वालिफाई हुआ एंड केमिस्ट्री बहुत बढ़िया मार्क्स से क्वालिफाई, फिजिक्स में मार्क्स काफ़ी कम थे। उसका रीज़न ये था कि एक पूरी रो, ऐसे तीन रो में शायद कुछ क्वेश्चन होते हैं, तीन या चार में, एक पूरी रो यहाँ से लेके यहाँ तक, वन का टू, ये क्वेश्चन नंबर लिखे हैं थ्री फोर फाइव, इस तरह से बबल्स हैं। सपोज़ मेरा वन का बी आया था, मैंने बी यहाँ मार्क कर दिया, ठीक है। थ्री का मेरा जो भी आया, टू का मेरा मान लो सी आया था, तो ये गलत हो गया, वो मैंने थ्री में मार्क कर दिया। थ्री का फोर, बाई चांस इसमें कोई क्वेश्चन ठीक हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज आपकी पूरी रो गलत होती है जब आप इस तरह से क्वेश्चंस करते हो। बबल मार्क करने में कहाँ कहाँ इश्यूज होते हैं, सबसे पहले हम कुछ टाइप ऑफ एरर्स इसमें देखते हैं। पहला एरर इसमें है सेम क्वेश्चन में। सेम क्वेश्चन में कई बार ऐसा हो जाता है हमारे साथ, ध्यान नहीं देते, ये भी मार्क कर दिया, ये भी मार्क कर दिया, हमने दो बबल मार्क कर दिया। अब इरेज करते रहो बैठ के, बहुत बार लोगों से इरेज नहीं होता, एग्ज़ाम हॉल में लगता है कहीं कॉपी फट ना जाए, हम टीचर से पूछते हैं अगर इरेज कर दिया तो रजिस्टर सॉरी ये चलेगा कि नहीं चलेगा, हमारी आंसर शीट इनवैलिड तो नहीं हो जाएगी, तो कई बार छोड़ देते हैं। ऐसा मैंने एक बार UPSC में कर दिया तो छोड़ दिया, फिर इरेज नहीं किया, क्यों? बिकॉज ऑफ डाउट कि कहीं ऐसा ना हो कि फट जाए या कुछ हो जाए पेज और पूरा ही मतलब UPSC से ही बाहर हो जाए। एक क्वेश्चन है ना, माइनस टू हो जाएंगे, तो सेम क्वेश्चन में ये हो सकता है। दूसरे टाइप की इशू जो सेम क्वेश्चन में हो सकती है कि आपने मार्क करना था ए बट गलती से बी मार्क कर दिया, ध्यान ही नहीं दिया। एक तो ये यहाँ पे था रिकॉल एरर में डिसीजन कॉन्फिडेंस की वजह से, और यहाँ लापरवाही की वजह से आप श्योर हो कि ए आंसर है बट मार्क बी कर दिया। तीसरे टाइप की क्या इशू है कि सेम क्वेश्चन हमने ऊपर का ऊपर का नीचे मार्क कर दिया, पूरी रो गलत नहीं की तो ये हो गया। चौथा क्या है, ऑल दी बबल्स, ऐसे बहुत से तीस मार्क होते हैं जो लोग बहुत सारे मतलब तीस से पैंतीस क्वेश्चन या इनफैक्ट हंड्रेड क्वेश्चन लास्ट के लिए रखते हैं कि आराम से बैठ के डेढ़ घंटे पेपर सॉल्व करेंगे, आधे घंटे में बबल करेंगे। भाई उसमें प्रॉब्लम ये होती है, एक तो आपका ये पूरा कॉलम गड़बड़ होने के चांसेस होते हैं कि वन का टू, टू का थ्री, थ्री का फोर, फोर का फाइव, पहला ये इशू है। दूसरा, अगर आप वापस से पेपर रिविजिट करने बैठ गए तो आर्टिकल ट्वेंटी वन वाला भी क्वेश्चन आप वापस से पढ़ोगे, चलो एक बार देख लेता हूँ। चौथा उसमें ये इशू आएगा, <coughs> सॉरी, प्रेशर बिल्डअप होगा कि कहीं छूट ना जाए, छूट ना जाए। और एक और इशू जो आएगा कि आपको नेक्स्ट राउंड के लिए टाइम नहीं मिलेगा। तो ये तो वर्स्ट अप्रोच हो सकती है, मतलब ये अगर आप अप्रोच फॉलो करते हो तो आज ही आपको सावधान होने की नीड है, इसमें और कोई नहीं बताएगा। फिर एक और बहुत बढ़िया चीज़ होती है, चौथा या पांचवा जो भी नंबर हो, सी पार्ट, बहुत सारे इंजीनियरिंग के कोचिंग वाले समझ पा रहे होंगे मैं क्यों कह रहा हूँ। तो आप घर से पहले सोच के गए हो कि अगर नहीं आएगा तो मैं सी मार्क करूँगा, तो ये तो मतलब हद बेवकूफ़ी है UPSC में, डोंट डू इट. नेक्स्ट, Last but not the least, self management, approach error. आप चीज़ों को अप्रोच ठीक से नहीं कर रहे हो, स्पेशली खुद को अप्रोच आप ठीक से नहीं कर रहे हो। जैसे ओवर कॉन्फिडेंस या अंडर कॉन्फिडेंस, या तो आपको बहुत कॉन्फिडेंस है या फिर आपको लगता है यार मतलब नहीं हो पाएगा, या आपको लगता है अरे वाह मैं, मैं ही हूँ अगला IAS. ज़्यादातर लोग मतलब पैदाइशी IAS होते हैं। एक रोस्ट वीडियो मैंने देखा था कि podcast with fake podcast with IAS, UPSC aspirant, बहुत बढ़िया, मतलब सारी चीज़ें बिल्कुल सही बताई हैं। That is not a roast, वो रियलिटी है, बस आप ये समझ लो। तो उसमें जो जो चीज़ें करी गई है ना, उनसे आप बाहर आओ। ओवर कॉन्फिडेंस और अंडर कॉन्फिडेंस के जोन से बीच में आपको रहना है। दूसरा, आप प्री और Mains की साइकिल में फंसे हो। अगर आपका प्री प्रिपेयर है तो कुछ लोगों का ऐसे प्रिपेयर है कि छः के छः अटेम्प्ट में प्री निकल रहा है, प्री यहाँ हुआ, प्री का रिजल्ट यहाँ आया, Mains यहाँ हुआ, Mains का रिजल्ट यहाँ आया, इंटरव्यू यहाँ हुआ और UPSC ने फाइनली मार्कशीट यहाँ दी, और अगला प्री जस्ट यहाँ हो गया दस पंद्रह बीस दिन के अंदर। अब मार्कशीट आपकी यहाँ आई है, उसके कुछ दिन में आपका यहाँ आई है और कुछ दिन में अगला प्री है। आपके पास ना Prelims इंप्रूव करने का टाइम है ना Mains इंप्रूव करने का टाइम है, तो प्री मेन साइकिल में आप फंस गए हो। तो अगर आप ऐसे किसी साइकिल में लगातार फंस रहे हो, टेक अ ब्रेक, चाहे भले ही आपने चार Prelims लगातार निकाल लिया हो, एक ब्रेक लो, Mains को इंप्रूव करो। सेम वे में अगर आपका Mains बहुत बढ़िया से प्रिपेयर है बट Prelims नहीं निकल रहा है एक अटेम्प्ट में, तो भाई Mains को, आंसर राइटिंग को, ऑप्शन को एक अटेम्प्ट के लिए चार पाँच महीने के लिए एटलीस्ट साइड लाइन करो कि ठीक है हम तुम्हें देख लेंगे, तुम ऑलरेडी प्रिपेयर्ड हो, Prelims ही नहीं निकल रहा है तो उसके क्या तोते उड़ाओगे। तो एक ये Prelims और Mains के एरर है। फिर एक, एक दो आप न्यूज़ में पढ़ते हुए लेट पहुँचे एग्जाम हॉल में, माता पिता का रो रो कर बुरा हाल हुआ, भाई टाइम से पहुँच जाओ। Mains में इनफैक्ट मैंने ये किया इस बार स्टूडेंट्स को भी मैंने ये बोला था, एग्जाम हॉल के पास आप होटल ले लो, पाँच सौ रुपये में मिलते, सात सौ, हज़ार और पचास हज़ार में मिलते, ताज में अगर रह के ही देना है तो। ताज के पास हालांकि एग्ज़ाम सेंटर होता नहीं है, ठीक है, तो लेट तो मत पहुंचो। या उसमें ऐसा नहीं कि आपको एग्जाम हॉल में अंदर नहीं जाने दिया, और भी इशू हो सकते हैं। आप जल्दी जल्दी में पर्सनल डिटेल गलत भर देते हो, आपने रोल नंबर गलत भर दिया, आपने सेट गलत भर दिया, बी का सी कर दिया, हो गया सत्यानाश, बाहर हो गया, ठीक है। आपने पेजेस चेक नहीं किए, पेपर पूरा चेक नहीं किया, पेज पूरे हैं, प्रिंट ठीक है, ये तो बेसिक इश्यूज है ना। आप एक बार चेक करोगे एग्जाम में जो आपको क्वेश्चन बुकलेट मिलती है उसमें भी लिखा होता है कि एटलीस्ट एक बार चेक कर लो पेजेस पूरे हैं कि नहीं है, ठीक है। फिर आप लेट नाइट स्टडी करते हो, एक ये भी नेक्स्ट टाइप की सेल्फ मैनेजमेंट एरर है। आपकी बॉडी क्लॉक ही मॉर्निंग आवर्स के लिए ऑप्टिमाइज नहीं है, तो इस पर हम लोग काफ़ी बात कर चुके हैं। <clears throat> आपको लगातार अपनी बॉडी क्लॉक ऑप्टिमाइजेशन पे काम करना चाहिए। फिर एक और इशू ये है कि बहुत से स्टूडेंट्स दे नो कि हम प्रिपेयर्ड नहीं हैं। आपको बहुत अच्छे से पता है कि आपका इस में नहीं होने वाला है, प्री निकल जाएगा तो Mains नहीं होगा, अब बहुत अच्छे से पता है, फिर भी हम कई बार अटेम्प्ट में बैठ जाते हैं। दो तीन अटेम्प्ट कैसे चले जाते हैं ना हमें पता भी नहीं चलता, और कब आप फोर्थ और फिफ्थ अटेम्प्ट में पहुंच जाते हो आपको समझ में नहीं आता। टेक्निकली आपका फर्स्ट अटेम्प्ट हुआ होता है। Don't do this. एक और एरर है सेल्फ मैनेजमेंट में, जब हम ना UPSC एग्ज़ाम को ऐसे मत लो कि आप बहुत हैप्पी रहोगे या फिर बहुत सैड रहोगे। ये एक ऐसी साइकिल है जिसमें आपको अलग अलग मोमेंट पर लगेगा कि मतलब इस मोमेंट पे लगता है कि मैं IAS बनने का, इस मोमेंट पे लगेगा मेरे से ना होगा, इस मोमेंट पे लगेगा मैं ही अगला IAS बनेगा, इसमें मेरे से नहीं होगा। यहाँ पे आप क्या करते हो, पार्टी करने लगते हो, ओवर कॉन्फिडेंस, डिबेट और चाय के टपरों पे बैठ के ये सारी चीज़ें करते हो। ये चलो ठीक है जो भी है, ये जो पॉइंट है ना, डिप पॉइंट आता है जब हमें खुद पे कॉन्फिडेंस नहीं होता, ये वो टाइम है जब हम अलग अलग कोचिंग्स एक्सप्लोर करते हैं एंड वहाँ पे अलग अलग कोर्सेज में इनरोल करते हैं। ये वो टाइम है जब हम येलो जीरोक्स एक्सप्लोर करते हैं, टेलीग्राम ग्रुप्स पे फ्री मटेरियल ढूंढते हैं। ये नहीं करना है, चाहे कोचिंग कितनी भी अट्रैक्टिव क्यों ना हो। आज सिनॉप्सिस है, कल की डेट में कोई और सिनॉप्सिस होगा, परसों कोई और होगा, लेकिन ऐसा नहीं कि आपको मटेरियल पसंद आ रहा है और आप पहले से आपको पता था कि इस जोन में आप हो और that thing is working for you, लेकिन एक दिन बैठे बैठे घर वालों ने सुना दिया शादी नहीं हो रही है, शादी हो गई तो अभी आपको लग रहा है बच्चे करने का टाइम आ गया। भाई ठीक है, सब कुछ ठीक है, बट ये टाइम जो है ना दो तीन साल की प्रिपरेशन का आपको लड़ मर के लेना पड़ेगा सबसे, ये आपका टाइम है। हाँ, मैं इस चीज़ के ज़रूर खिलाफ हूँ कि सात से आठ साल आपको UPSC में नहीं दे देना चाहिए। मैंने खुद तीन साल के बाद एग्जिट मार दिया कि भाई ठीक है, हो गया हो गया, नहीं हो गया कोई बात नहीं। वो एक आपका डिसीजन है आप कब एग्जिट मारना चाहते हो, लेकिन इस मोमेंट पे आप नए कोर्सेज में इनरोल बिल्कुल मत करो। एटलीस्ट बैक टू नॉर्मल यहाँ डिसाइड करो कि कोर्स लेना है नहीं लेना, आपका पैसा ही बचेगा, टाइम ही बचेगा, ये बेस्ट टिप है। ठीक है, अब जब कोर्स बता दिया मतलब बेस्ट कोर्सेज जो Prelims के लिए आप मुझसे पूछो, पहला कोर्स MSGP PYQ, दूसरा ये वाला अगर आप वीडियोस के साथ में करंट अफेयर्स करना चाहते हो पीटी, विदाउट वीडियोस करना चाहते हो मैंने आपको फ्री रिसोर्सेज बताई दिया है, राइट। एंड uh, बाकी कोर्सेज चेकआउट कर लेना, special courses, GS, optional, PYQ, IFS, ठीक है। Thank you for watching, have a good day.